स्वागत है आपका, मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। बात करते हैं स्पेशली जो फास्ट रिवीजन को लेकर, रैपिड रिवीजन को लेकर, ये रहेगा रीट को लेकर, राजस्थान के संदर्भ में जो रीट का एग्ज़ाम है उसको लेकर बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। बात करते हैं आरटी एक्ट 2011 जो है राजस्थान के संदर्भ में, ठीक है। निःशुल्क शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो 2011 राजस्थान के संदर्भ में है उसकी बात करते हैं और इसको समझते हैं, शॉर्ट में रहेगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए सबसे पहले बात करते हैं 29 मार्च 2011 को इसकी अधिसूचना जारी होती है और इसके अंदर जो भाग है यानी कि अधिसूचना उनतीस मार्च यानी उनतीस मार्च 2011 को जारी होती है और 1 अप्रैल 2011 को ये लागू हो जाता है। 1 अप्रैल 2011 याद रखिएगा डेट को। इसके बाद जो इसमें जो है इसमें भाग 10 या 10 भाग के या 10 अध्याय के, कंफ्यूज नहीं होना, या तो भाग दे देगा या अध्याय दे देगा। 10 भाग नियम, या तो नियम दे देगा या धारा दे देगा। नियम और धारा कितनी है, उनतीस है, ठीक है। उसके बाद बात करें, मैं बात कर चुका हूँ 1 अप्रैल 2011 को लागू होता है और आर टी ई जो आर टी एक्ट जो 2009 है उसकी धारा 38 है, 38 धारा है, उसके अकॉर्डिंग जो है इसको आर टी एक्ट 2011 जो है लागू होता है, ठीक है, स्टेट के संदर्भ में, ठीक है, उसी को लेकर है ये। अब बात करते हैं आगे, चलिए अब इसकी धाराओं की बात करते हैं, नियम के बारे में फास्टली देखेंगे, शॉर्टली याद रह जाएगा। सबसे पहले मैं जो है धारा एक में नियम, वो नियम नाम है, कौन कौन से नियम उनके नाम हैं, ठीक है। सेकंड में परिभाषाएं दे रखी है इससे रिलेटेड, और धारा तीन में एसएमसी के संरचना के कार्य हैं, धारा चार में एसएमसी कार्यकारी समिति है, धारा पाँच में यो जो एसएमसी जो योजना तैयार करेगी और तीन वर्षीय योजना तैयार करेगी उसका उल्लेख है। धारा छः में बालकों के विशेष प्रशिक्षण को लेकर बात की गई है। धारा सात में विद्यालय के आसपास के क्षेत्र और सीमाओं की बात की गई है, ठीक है। और धारा आठ में राज्य सरकार और स्थानीय प्रा, जो प्राधिकारी हैं उनका क्या है, उत्तरदायित्व है, ठीक है ना। राज्य सरकार और स्थानीय प्राधिकारी के उत्तरदायित्व का उल्लेख है यहाँ पर। धारा नौ में बात करें, जन्म से चौदह वर्ष की आयु प्राप्त करने तक का जो है यहाँ पर रिकॉर्ड की बात की गई धारा नौ में। धारा दस में बात करें, कमजोर वर्ग के बालकों के लिए जो पच्चीस प्रतिशत निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान है। उसके बाद बात करें धारा ग्यारह में राज्य सरकार द्वारा प्रति बालक खर्च की जो प्रतिपूर्ति है वो उसकी बात की गई है। राज्य सरकार द्वारा प्रति बालक जो खर्च आएगा उसकी प्रतिपूर्ति राज्य सरकार करेगी। धारा बारह में बात करें आयु संबंधी दस्तावेज जो उसकी बात की गई है, ठीक है। और धारा तेरह में बात करें प्रवेश को लेकर है, प्रवेश शैक्षणिक जो प्रवेश कब तक दिया जा सकता है, शैक्षणिक वर्ष प्रारंभ होता है उसके छः महीने तक दिया जा सकता है। धारा चौदह की बात करें विद्यालय को मान्यता देने की बात धारा चौदह में है। और धारा पंद्रह में बात करें विद्यालयों की मान्यता वापस लेना कि उनके मानक किस तरीके से हैं, उनको वापस लेने का प्रक्रिया का उल्लेख पंद्रह में है, ठीक है ना। उसके बाद बात करें धारा धारा सोलह में बात करें, धारा सोलह में बात करें विद्यालय हेतु न्यूनतम योग्यता। फिर धारा सत्रह में बात करें या नियम सत्रह में न्यूनतम योग्यताओं में शिथिलीकरण, जो योग्यताएँ विद्यालयों को मान्यता देने में है उन योग्यता में राज्य सरकार क्या करती है, शिथिलता दे सकती है, उनको कम कर सकती है, रियायत दे सकती है। धारा अठारह में बात करें योग्यता अर्जित, यानी कि उन मानकों को जो है, जो मानक तय करती है सरकार, चेंज करती रहती है जो, और जो मानक तय करेगी उसको पाँच वर्ष के अंतर्गत उन मानकों को पूरा करना, उनकी योग्यता हासिल करना जो मान्यता लेना चाहते हैं उन स्कूल्स के लिए, ठीक है, धारा अठारह। फिर धारा उन्नीस में बात करें, धारा उन्नीस में अध्यापकों के वेतन भत्ते सेवा नियम शर्तें, अध्यापकों के वेतन भत्ते सेवा जो शर्तें नियम जो है वो धारा उन्नीस में है। और धारा बीस क्या कहती है, धारा बीस कहती है अध्यापकों के कर्तव्य, धारा बीस कहती है। उसके बाद बात करें धारा इक्कीस क्या कहती है, धारा इक्कीस छात्र शिक्षक अनुपात बनाए रखना, जो वहाँ आर टी एक जो उसमें छब्बीस में है वो यहाँ पर किसमें, छात्र शिक्षक अनुपात को सॉरी पच्चीस में है, पच्चीस में जो है यहाँ पर ये इसमें है, छात्र शिक्षक अनुपात को क्या है बनाए रखना। धारा बाईस में बात करें शैक्षणिक जो शैक्षणिक प्राधिकारी के जो है वो उसके कार्य, धारा बाईस। धारा तेईस में बात करें प्रमाण पत्र प्रदान करना, धारा तेईस है। और बात करें धारा चौबीस में बात करें प्रमाण धारा तेईस प्रमाण पत्र प्रदान करना, धारा चौबीस हो जाएगी अध्यापकों हेतु शिकायत निवारण तंत्र, शिकायत निवारण तंत्र धारा चौबीस हो जाएगी। और धारा पच्चीस में बात करें बालकों माता पिता की शिकायत का निवारण आपके पच्चीस में हो जाएगा। धारा छब्बीस में बात करें, छब्बीस में जो वहाँ पर आर टी एक्ट दो हज़ार नौ में क्या कहा गया, दस परसेंट से सीटें कम नहीं होनी चाहिए, धारा छब्बीस वहाँ जो है यहाँ पर है। राजस्थान राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के कर्तव्य का निर्वहन जो है यहाँ पर है, ठीक है ना। उसके बाद बात करें धारा सत्ताईस में राजस्थान राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के जो है समक्ष परिवाद या कोई वाद होता है उसकी प्रस्तुति की बात करी है, ठीक है ना, और प्रस्तुत करने की रीति या फिर नियम, ठीक है, वो धारा सत्ताईस। और धारा अट्ठाईस में बात करें राज्य सरकार परिषद का गठन है उसके कर्तव्य, राज्य सॉरी राज्य सलाहकार परिषद का गठन है उसके कर्तव्य किसमें है, अट्ठाईस में है, ठीक है। और धारा उनतीस में बात करें शंकाओं का निराकरण, ये कुल मिला के दस चैप्टर हैं और उनतीस आपके धारा या नियम है, इसको लेकर ये बात है, ठीक है। उसके उसके संदर्भ में एक और आता है, इसको जो इसको लेकर अध्याय का नाम भी पूछा जा सकता है आर टी एक्ट दो हज़ार ग्यारह राजस्थान के संदर्भ में। तो सबसे पहला जो इसका अध्याय है, चैप्टर जो इसको प्रारंभिक कहा जाता है, एक से दो धाराएँ इसमें है। दूसरा चैप्टर है विद्यालय प्रबंधन समिति, तीन से पाँच धाराएँ इसमें है। तीसरा चैप्टर का नाम है निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा का अधिकार, इसमें केवल धारा छः है, ठीक है, तीन से छः याद रख लेना। देखो एक, एक दो विद्यालय प्रबंधन, तीन पाँच निःशुल्क शिक्षा अधिकार में धारा छः, तीन तीसरा में छः याद रख लेना, तीसरा चैप्टर छः धारा, ठीक है ना। राज्य सरकार चौथा जो चैप्टर है, चौथा चैप्टर में राज्य सरकार स्थानीय प्राधिकारी के कर्तव्य एवं उत्तरदायित्व धारा सात से नौ है। पाँच जो चैप्टर है पांचवा, उसमें विद्यालय विद्यालयों और अध्यापकों को क्या है दायित्व है, उत्तरदायित्व जो है धारा दस से पंद्रह, यानी पांच धाराएं हैं इसके अंतर्गत, ठीक है।
उसके बाद बात करें छठा चैप्टर जो इसमें धारा सोलह से इक्कीस है, धारा सोलह सोलह से इक्कीस है इसमें, ठीक है ना। इसमें अध्यापकों के योग्यताओं वगैरह उनकी बात की गई, ठीक है ना, योग्यता अध्यापक से संदर्भ जो भी रहेगा। धारा सात की बात करें, धारा सात की बात करें तो इसके अंदर पाठ्यचर्या और प्रारंभिक शिक्षा का पूरा होना, इसको लेकर बात की गई है। सॉरी, चैप्टर सात में क्या है, पाठ्यचर्या और प्रारंभिक शिक्षा का पूरा होना, इसमें धारा आएगी बाईस से तेईस धारा आएगी, बाईस से तेईस जो धारा आएगी, बाईस और तेईस धारा इसमें आ जाएगी। और फिर आठवां चैप्टर जो इसमें शिकायत निवारण की बात की गई है, इसमें चौबीस और पच्चीस धारा आएगी। फिर चैप्टर नंबर नाइन जो आता है बाल अधिकारों का संरक्षण आएगा, इसमें छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस धारा आएगी। और दसवां जो लास्ट आएगा वो आपके क्या हो जाएगा, वो आएगा आपके प्रकीर्ण, क्या हो जाएगा, प्रकीर्ण ट्वेंटी नाइन जो है नाइनवीं धारा इसी में आएगी। तो इसको लेकर धारा और चैप्टर की बात भी कर लेंगे, चैप्टर का नाम भी याद करके जाइएगा, चाहे R T act two thousand nine हो चाहे R T act two thousand eleven हो, राजस्थान के संदर्भ में चैप्टर का नाम भी पूछा जाता है। स्पेशली उत्तरदायित्व संरक्षण दायित्व वाला ये तो देख के जाएगा। नमस्कार, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। नमस्कार।